बच्चों नमस्कार, इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो लेक्चर में बहुत ही खास खास बात होने वाला है। इस वीडियो लेक्चर में यूनानी आक्रमण के बारे में, यूनानी आक्रमण से जिस जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन हैं सब लोग इसमें बारी बारी से देखेंगे और जो भी अभी अभी एग्जाम हुआ है आप उससे मैच कर सकते हैं कि कितना इम्पोर्टेंट यूनानी आक्रमण है। यूनानी आक्रमण जितने भी क्वेश्चन इस टॉपिक से आते हैं सारे के सारे टॉपिक इसमें कवर किया हुआ है। आप ध्यानपूर्वक और धैर्यपूर्वक इसको देखें, विश्वास रखें, ट्रस्ट करें। यूनानी आक्रमण। बच्चों, स्टार्ट करने से पहले मैं एक संदेश देना चाहता हूं। जो भी बच्चे अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आपको वीडियो लेट से मिलता होगा। चैनल ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। बेल आइकन प्रेस करने से आपको ये होगा, जब कभी भी जिस टाइम में हम वीडियो अपलोड करेंगे आपके पास उसी टाइम पहुंच जाएगा। तो बच्चों, आपने इस मैसेज को ज़रूर ध्यानपूर्वक सुन लिए होंगे, ज़रूर से ज़रूर ध्यान दें। बच्चों, यूनानी आक्रमण का फर्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर के हमले के समय उत्तर भारत का शासक शासन था, उत्तर भारत पर शासन था नंद का, नंद का मगध का राजा जो सिकंदर महान के समकालीन था, धनानंद था, धनानंद। कथन ए, लगभग दो वर्ष के अभियान के पश्चात सिकंदर महान ने 325 ईसा पूर्व में भारत छोड़ दिया, भारत छोड़ दिया। कारण वह चंद्रगुप्त मौर्य से पराजित हुआ था, वह चंद्रगुप्त मौर्य से पराजित हुआ था। कथन और कारक ये था, तो ए सही है, मीन्स कथन सही है परंतु कारण गलत है, कारण गलत है।
युद्ध भूमि में बड़ी संख्या में सैनिकों के मारे जाने अथवा आहत हो जाने के बाद जिस भारतीय गण अथवा गण अथवा राज्य की स्त्रियों ने सिकंदर के विरुद्ध शस्त्र धारण किया था, वह है मस्क। मस्क भारत में सिकंदर की सफलता के कारण थे। भारत में सिकंदर की सफलता के कारण थे। उस समय भारत में कोई केंद्रीय सत्ता नहीं थी। उसकी फौज बेहतर थी। उसे देशद्रोही शासकों से सहायता मिली। उसे देशद्रोही शासकों से सहायता मिली। वह वीर भारतीय राजा जिसे सिकंदर ने झेलम के तट पर पराजित किया था, पुरु पोरस। पुरु पोरस। निरियाकस, आर्नेसिक्रिटस, आर्नेसिक्रिटस, डाइमेकस तथा अरिस्टोब्यूलस। अरिस्टोब्यूलस में से वह जो सिकंदर के साथ भारत में नहीं आया था, डाइमेकस। डाइमेकस। बच्चों, अगला जो टॉपिक है मौर्य साम्राज्य से लिया गया है। मौर्य साम्राज्य भी अपने आप में बहुत ही बेहतर टॉपिक है। इसका भी क्वेश्चन उसी टाइप से है जिस टाइप से पिछले कई टॉपिक हम लोग देखते आ रहे हैं। बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। गुप्त मौर्य, गुप्त मौर्य वर्धन कुषाण में से सबसे पुराना राजवंश है मौर्य। मौर्य, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है विशाख दत्त। विशाख दत्त। सैंड्रोकोटस से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान की विलियम जोन्स ने। विलियम जोन्स ने।
प्लिनी, जस्टिन, स्ट्रैबो तथा मेगास्थनीज में से वह जिसने सैंड्रोकोटस, चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किया है, जस्टिन। जस्टिन। कौटिल्य प्रधानमंत्री थे चंद्रगुप्त मौर्य के। चंद्रगुप्त मौर्य के। चाणक्य अपने बचपन में जाने जाते थे विष्णुगुप्त के नाम से। विष्णुगुप्त के नाम से। कौटिल्य का अर्थशास्त्र है। एक शासक के सिद्धांत की पुस्तक, शासन के सिद्धांतों की पुस्तक। सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य के अंग हैं राजा, आमात्य, जनपद, दुर्ग, कोष, सेना एवं मित्र। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में प्रकाश डाला गया राजनीतिक नीतियों पर। राजनीतिक नीतियों पर। मैकियावेली के प्रिंस से तुलना की जा सकती है कौटिल्य के अर्थशास्त्र की। कौटिल्य के अर्थशास्त्र की। डाइमेकस भारत आया था बिंदुसार के शासनकाल में। बिंदुसार के शासनकाल में। पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था लकड़ी का। लकड़ी का। जिस प्राचीन नगर के अवशेष कुम्रहार स्थल से प्राप्त हुए हैं वह है पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र। बुलंदी बाग प्राचीन स्थान था पाटलिपुत्र का। अशोक, चंद्रगुप्त, बिंदुसार तथा कुणाल में से वह मौर्य राजा जिसने दक्कन की विजय प्राप्त की थी चंद्रगुप्त ने। चंद्रगुप्त। मालवा, गुजरात एवं महाराष्ट्र पहली बार जीता चंद्रगुप्त मौर्य ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने। वह अभिलेख जिससे यह प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत पर था।
रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख। रुद्रदामन का जूनागढ़ शिलालेख। गुजरात चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में सम्मिलित था, यह प्रमाणित होता है रुद्रदामन के जूनागढ़ शिलालेख से। रुद्रदामन के जूनागढ़ शिलालेख से। सेल्यूकस, जिनको अलेक्जेंडर द्वारा सिंध एवं अफगानिस्तान का प्रशासक नियुक्त किया गया था, को हराया था चंद्रगुप्त ने। चंद्रगुप्त ने। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को पराजित किया था 305 ईसा पूर्व में। 305 ईसा पूर्व में। दिया गया मानचित्र संबंधित है अशोक से उसके शासनकाल के अंतिम समय से। अशोक से उसके शासनकाल के अंतिम समय से। जो भी लाइन लाइन बनाया हुआ है या कह लीजिए जितना आपको फिगर दिख रहा है, इसी को आपको ध्यान में रखना है और कहना है अशोक से उसके शासनकाल के अंतिम समय से। सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविधि त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की अशोक ने। अफगानिस्तान, बिहार, श्रीलंका तथा कलिंग में से वह क्षेत्र जो अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था, श्रीलंका। अशोक के तृतीय मुख्य शिलालेख, द्वितीय मुख्य शिलालेख, नौवां मुख्य शिलालेख तथा प्रथम स्तंभ अभिलेख में से वह जिसमें दक्षिण भारतीय राज्यों का उल्लेख हुआ है, द्वितीय मुख्य शिलालेख है। द्वितीय मुख्य शिलालेख। भारत के प्रथम अस्पताल एवं औषधि बाग का निर्माण करवाया था अशोक ने। अशोक ने।
अशोक ने बौद्ध होते हुए भी हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी, इसका प्रमाण है देवना देवनाम प्रिय की अवधि और देवनाम प्रिय की उपाधि। अशोक के शासनकाल में बौद्ध सभा आयोजित की गई थी और आयोजित यहाँ पे होना चाहिए, सभा आयोजित की गई थी पाटलिपुत्र में। कहाँ की गई थी? पाटलिपुत्र में। थोड़ा सा यहाँ पे रॉन्ग लिखा गया है या टाइप किया है, इसमें आप आयोजित कर लीजिएगा मन में। मौर्य शासक जो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, अशोक एवं दशरथ, अशोक एवं दशरथ रज्जुक थे, रज्जुक थे। मौर्य शासन में अधिकारी, मौर्य शासन में अधिकारी। सार्थवाह करते थे व्यापारियों के काफिले को, व्यापारियों के काफिले को। अग्रहारिक युक्त प्रादेशिक तथा राजुक में से वह अधिकारी जो मौर्य प्रशासन का भाग नहीं था, अग्रहारिक, अग्रहारिक। सारनाथ स्तंभ का निर्माण किया था अशोक ने, अशोक ने। सर्वश्रेष्ठ स्तूप मानते हैं सांची को, सांची को। सांची का स्तूप बनवाया था अशोक ने, अशोक ने। सुमेलित कीजिए। स्थान है एक साइड, एक साइड स्मारक है, स्मारक। कौशाम्बी घोषिता राम मठ, घोषिता राम मठ। कुशीनगर राणा भर स्तूप, राणा भर स्तूप। सारनाथ धमेक स्तूप, धमेक स्तूप। श्रावस्ती सहेत महेत, सहेत महेत। सम्राट अशोक की तीर्थ यात्रा का सही क्रम है गया, कुशीनगर, लुम्बिनी, कपिलवस्तु, सारनाथ एवं श्रावस्ती।
गया, कुशीनगर, लुम्बिनी, कपिलवस्तु, सारनाथ एवं श्रावस्ती। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है प्राकृत भाषा में, प्राकृत भाषा में। कालसी, गिरनार, शाहबाजगढ़ी तथा मेरठ में से वह अशोक कालीन अभिलेख जो खरोष्टी लिपि में है, शाहबाजगढ़ी, शाहबाजगढ़ी। पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख थे प्राकृत भाषा में, प्राकृत भाषा में। अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था जेम्स प्रिंसेप ने, जेम्स प्रिंसेप ने। वह स्थान जहाँ पाक अशोक ब्राह्मी लिपि का पता चला है अनुराधापुर है, अनुराधापुर। प्राचीन भारत में ब्राह्मी, नंद, नागरी, शारदा तथा खरोष्टी में से वह एक लिपि जो दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाती है, खरोष्टी। बच्चों, बहुत ही इम्पोर्टेंट है खरोष्टी। ये जो अभी अभी क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़े बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अभी जो कुछ दिन पहले एग्जाम हुआ था उसमें इस बात को पूछा गया था। अशोक का अपने शिलालेखों में सामान्यतः जिस नाम से उल्लेख हुआ है वह है प्रियदर्शी, प्रियदर्शी। अशोक के प्रस्तर स्तंभों के संदर्भ में सत्य कथन है। इन पर बढ़िया पॉलिश है, ये अखंड है। स्तंभों का शैफ्ट शुंडाकार है, शुंडाकार है। मास्की, गुर्जरा, नेट्टर एवं उडेगोलन में से वह एक अभिलेख जिसमें अशोक के व्यक्तिगत नाम का उल्लेख मिलता है वह है मास्की, मास्की।
अशोक का रुमिनदेई स्तंभ संबंधित है बुद्ध के जन्म से, बुद्ध के जन्म से। गुर्जरा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का नामोल्लेख किया गया है स्थित है मध्य प्रदेश के दतिया जिले में, मध्य प्रदेश के दतिया जिले में। केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है, भाब्रू स्तंभ, भाब्रू स्तंभ। कालसी प्रसिद्ध है अशोक के शिलालेख के कारण, अशोक के शिलालेख के कारण। उत्तराखंड में सम्राट अशोक के शिलालेखों की एक प्रति मिली थी, शिलालेखों की एक प्रति मिली थी कालसी में, कालसी में। कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षतियों का वर्णन अशोक के जिस शिलालेख में है वह है शिलालेख थर्टीन, शिलालेख थर्टीन, रोमन अंक में थर्टीन। अशोक का पूर्ण रूपेण धार्मिक सहिष्णुता के प्रति समर्पित अभिलेख शिलालेख ट्वेल्व। अशोक के जो प्रमुख शिलालेख संगम राज्य के विषय में हमें बताते हैं उनमें सम्मिलित है सेकेंड और थर्टीन शिलालेख। चोल, पांड्य, सत्यपुत तथा सातवाहन में से वह दक्षिणी राज्य जिसका उल्लेख अशोक के अभिलेख में नहीं है, अशोक के अभिलेखों में नहीं है, सातवाहन, सातवाहन। अशोक का वह अभिलेख जिसमें पारंपरिक अवसरों पर पशु बलि पर रोक लगाई गई है, ऐसा लगता है कि वह पाबंदी पशुओं के वध पर थी। शिला अभिलेख फर्स्ट, शिला अभिलेख फर्स्ट। टालेमी फिलाडेल्फस तुर्मय जिसके साथ अशोक के राजनय संबंध थे, शासक था मिस्र का।
मिस्र का। चोल, गुप्त, मौर्य तथा पल्लव में से वह राजवंश जिसके शासकों के सुदूर देशों जैसे सीरिया एवं मिस्र के साथ राजकीय संबंध थे, मौर्य। प्राचीन भारतीय अभिलेखों में से वह एक खाद्यान्न जिसे देश में संकट काल में उपयोग हेतु सुरक्षित रखने के बारे में प्राचीनतम शाही आदेश है, सौह गौरा ताम्रपत्र। सौह गौरा ताम्रपत्र। अगला है बच्चों कथन और कारक। कथन कह रहा है अशोक ने कलिंग को मौर्य साम्राज्य में जोड़ लिया था। कारण है कलिंग दक्षिण भारत को जाने वाले स्थलीय एवं समुद्री मार्गों को नियंत्रित करता था। कारण और कथन दोनों सही है और कारण कथन का सही स्पष्टीकरण है। अगला भी है कथन कारक। कथन में कह रहा है मौर्यकालीन शासकों ने धार्मिक आधार पर भू अनुदान नहीं दिया था। कारण है भू अनुदान के विरुद्ध कृषकों ने विद्रोह किया। कथन सही है परंतु कारण गलत है इसमें। मौर्य काल में टैक्स को छुपाने, चोरी के लिए दिया जाता था मृत्युदंड। मृत्यु दंड। प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज भारत में आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगस्थनीज ने अपने ग्रंथ इंडिका में भारतीय समाज को विभाजित किया सात श्रेणियों में। सात श्रेणियों में। अर्थशास्त्र, मुद्रा राक्षस, मेगस्थनीज की इंडिका तथा वायु पुराण में से वह स्रोत जिसमें उल्लिखित है कि प्राचीन भारत में दासता नहीं थी, मेगस्थनीज की इंडिका। मेगस्थनीज की इंडिका।
वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है, इंडिका। इंडिका। वह स्रोत जो मौर्यों के नगर प्रशासन का विस्तृत विवरण प्रस्तुत करता है, मेगस्थनीज की इंडिका। मेगस्थनीज की इंडिका। मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम है इंडिका। मौर्य नरेशों ने विकास किया था संस्कृत कला व साहित्य, प्रांतीय विभाजन, हिंदू कुश तक साम्राज्य। भाग एवं बलि थे राजस्व के स्रोत। राजस्व के स्रोत। मौर्य काल में भूमिकर, जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था, एकत्रित किया जाता था सीताध्यक्ष द्वारा। सीताध्यक्ष द्वारा। मौर्य काल में सीता से तात्पर्य है राजकीय भूमि से प्राप्त आय। राजकीय भूमि से प्राप्त आय। मौर्य मंत्री परिषद में राजस्व इकट्ठा करने से संबंधित था समाहर्ता। समाहर्ता। मौर्य युगीन अधिकारी जो तौल माप का प्रभारी था, पौतवाध्यक्ष। पौतवाध्यक्ष। पंकोद पंकोद कस निरोधे मौर्य प्रशासन द्वारा लिया जाने वाला जुर्माना था सड़क पर कीचड़ फैलाने पर। सड़क पर कीचड़ फैलाने पर। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला। मौर्य काल में तक्षशिला। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार मौर्यकालीन न्याय व्यवस्था में ये न्यायालय अस्तित्व में थे। धर्म स्थीय और एवं कंटक शोधन। धर्म स्थीय एवं कंटक शोधन।
वर्तमान नगरपालिका प्रशासन का यह कार्य मौर्य काल से जारी है। जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण, जन्म एवं मृत्यु का पंजीकरण। भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में इतिवृत्तों, राजवंशीय इतिहास, इतिहासों तथा वीरगाथाओं को कंठस्थ करना व्यवसाय था। मगध एवं सूत वर्गों का, मगध एवं सूत वर्गों का गांवों के शासन को स्वायत्त शासी पंचायतों के माध्यम से संचालित करने की व्यवस्था का सूत्रपात किया मौर्यों ने। मौर्यों ने प्राचीन भारत का ग्रंथ जिसमें पति द्वारा परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह विच्छेद की अनुमति दी गई है। अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र। जातक, मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य एवं अर्थशास्त्र में से पूर्ण विवाह वर्जित है। मनुस्मृति में, मनुस्मृति में विदेशियों को भारतीय समाज में मनु द्वारा दिया गया सामाजिक स्तर था व्रात्य क्षत्रियों का। प्राचीन भारत के यात्रियों का सही क्रम है मेगस्थनीज, पत्रवाहन, हेनसांग एवं इत्सिंग। इत्सिंग। सही सुमेलित कीजिए सूची वन और सूची टू से। चंद्रगुप्त सैंड्रोकोटस, बिंदुसार, अमित्रघात, अमित्रघात, अशोक पियदसी, अशोक पियदसी, चाणक्य विष्णुगुप्त, चाणक्य विष्णुगुप्त। अंतिम मौर्य सम्राट था बृहद्रथ। अंतिम मौर्य सम्राट था बृहद्रथ।
सही कथन। अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ की हत्या उसके प्रधान सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने की थी। अंतिम शुंग राजा देवभूति की हत्या उसके ब्राह्मण मंत्री वासुदेव कण्व ने की और उसने राज सिंहासन हथिया लिया। आंध्र ने कण्व राजवंश के अंतिम शासक को पद वंचित किया था। ईस्वी सन के पूर्व की कुछ शताब्दियों में गिरनार क्षेत्र में जल संसाधन व्यवस्था की ओर ध्यान दिया चंद्रगुप्त मौर्य एवं अशोक ने। चंद्रगुप्त मौर्य एवं अशोक ने। जल की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए जिस प्रथम शासक ने गिरनार क्षेत्र में एक झील का निर्माण करवाया था वह था चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य। सुमेलित कीजिए। Lothal ancient डाययार्ड dockyard sorry ancient dockyard. Sarnath first sermon of Buddha, first sermon of Buddha. Sarnath lion capital of Ashoka. Sarnath lion capital of Ashoka. Nalanda great seat of Buddhist learning, great seat of Buddhist learning. तो बच्चों, इस लेक्चर में, इस वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। धन्यवाद। नमस्कार बच्चों, जय हिंद, जय भारत।